आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं करीना कपूर की तरह प्रेग्नेंट महिला ना करे करेला खाने की गलती। हो सकता है उन्हें भी बहुत ही तरह का नुकसान। करेले में कुछ तरह के केमिकल होते हैं जो मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग और गर्भपात को ट्रिगर कर सकता है। एक्ट्रेस करीना कपूर दूसरी बार मां बनने जा रही है, लेकिन उनकी पहली प्रेगनेंसी अब तक चर्चा में रहती है। अपनी पहली प्रेगनेंसी के बारे में करीना ने बताया था कि उन्हें करेला खाने की क्रेविंग होती थी और उन्होंने खूब करेला खाया था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि प्रेगनेंसी में करेला खाना नुकसान भी पहुंचा सकता है? आइए जानते हैं कैसे। करेले में विक्सिन नामक तत्व होता है, जिससे ऊतकों तक ऑक्सीजन ले जाने वाली रक्त कोशिकाओं को नुकसान पहुंचता है। इससे प्रेग्नेंट महिला को अनीमिया की दिक्कत हो सकती है। वहीं अगर प्रेगनेंसी में अनीमिया गंभीर रूप ले ले तो इसकी वजह से प्री मैच्योर बर्थ, जन्म के समय शिशु का वजन कम होना और स्टिल बर्थ का खतरा बढ़ सकता है। अब बात कर लेते हैं करेले में टॉक्सिक होता है। करेले में क्यूनिन, मोमोर्डिका और ग्लाइकोसाइड नामक तत्व होते हैं जो शरीर में जहर का काम कर सकते हैं। इन तत्वों की वजह से आंतों में दर्द, देखने में दिक्कत, उल्टी, थकान, मांसपेशियों में थकान, मतली और अधिक सलाइवा बनने की दिक्कत हो सकती है। अब बात कर लेते हैं करेला आपके ब्लीडिंग का कारण भी बन सकता है। माना जाता है कि प्रेगनेंसी में करेला खाने से पेट दर्द, अपच और दस्त की समस्या हो सकती है। कहा जाता है कि गर्भावस्था में करेले का जूस पीने से पेट में कॉन्ट्रैक्शन उठ सकती है और ब्लीडिंग हो सकती है, जिससे मिसकैरेज हो सकता है। अब बात कर लेते हैं आपको करेला कब नहीं खाना चाहिए। बेहतर होगा कि आप गर्भावस्था में करेला ना खाएं। अगर आप फिर भी करेला खाना चाहती हैं तो कम मात्रा में खाएं और करेला खाने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। उदाहरण के तौर पर आप हफ्ते में एक या दो बार एक कप करेले का जूस पी सकती हैं, लेकिन आपको डॉक्टर के सलाह के बगैर करेला नहीं खाना है। अगर आप प्रेगनेंसी के तीन महीने तक करेला खाती हैं तो इससे आपका पाचन बिगड़ सकता है। वहीं दूध पिलाने वाली महिलाओं को भी करेला खाने से बचना चाहिए। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बेहद ख्याल रखें और हमारे चैनल से जुड़े रहें। बचपन से पचपन तक आपको हमारे चैनल पर सारी हेल्थ की वीडियो मिल जाएगी।